So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों की तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करती है। इस प्रकार आप लोग का गढ़वा जिला में चौकीदार भर्ती आई हुई है। तो आज के सेशन के माध्यम से हम लोग फॉर्म कैसे भरना है, Garhwa Chowkidar Ka Offline Form कैसे भरना है, how to fill garhwa chowkidar offline form, तो उसी प्रोसेस को हम लोग आज के सेशन के माध्यम से देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं आवेदन का जो अंतिम तिथि रखा गया है वो 10 अगस्त 2024 रखा गया है। फॉर्म भरने का प्रोसेस, सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो चिपकाना है। चिपकाने के बाद यहाँ पे आप लोग को इस प्रकार से यहाँ पे साइन कर देना है। आधा फ़ोटो के बाहर आधा फ़ोटो के ऊपर साइन होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए गृह जिला का नाम, यहाँ पे अपना जिला का नाम लिख देना है, गढ़वा जिला। यहाँ पे अपना अंचल का नाम लिख देना है, आवेदित बीट संख्या का नाम लिखना है और ग्राम का नाम एवं थाना का नाम लिखना है। ये बीट संख्या मिलेगा कहाँ, तो उसका पीडीएफ आप लोगों को, और हाँ ये फॉर्म भी कहाँ पे मिलेगा, तो इसका फॉर्म और आवेदित बीट का जो फॉर्म है, ये दोनों फॉर्म आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में, साथ ही साथ WhatsApp Group जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहीं पे इसका फॉर्म भी पीडीएफ दे दिया जाएगा, उसी फॉर्म को आप लोग को प्रिंट आउट करवा करके भरना है। और ये ऑफलाइन मोड पर इसको भर करके पोस्ट के माध्यम से आप लोग का डीसी कार्यालय गढ़वा में आप लोगों को भेजना है। कैसे भेजना है वो सारा प्रोसेस बताया जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे अभ्यर्थी का नाम बड़े अक्षरों में यहाँ पे आप लोगों को लिखना है। सबसे पहले यहाँ पे अपना हिंदी में नाम लिखिए, फिर अंग्रेजी में कैपिटल लेटर में, ठीक यहाँ पे पिता या पति जिनका भी नाम दर्ज करना है हिंदी में लिखिए। उसके बाद फिर यहाँ पे अंग्रेजी में बड़ा अक्षर में लिखिए। जन्म तिथि यहाँ पे अंक में लिखना है। जन्म तिथि अंक में जैसे लिखते हैं, जैसे मान लिया जाए किसी अभ्यर्थी का डेट ऑफ बर्थ है 10/4/2000, तो ये इस प्रकार से अंक में आप लोग को यहाँ पे लिखना और यहाँ पे शब्द में लिखना है। शब्द में कैसे लिखना है, 10 अप्रैल 2000, 10 अप्रैल 2000, इस प्रकार यहाँ पे आप लोग को शब्दों में लिखना है। ये चीज़ हो जाने के बाद अगला सेक्शन देखिए, 1 जनवरी 2024 तक कितना वर्ष हो रहा है, कितना महीना हो रहा है और कितना दिन हो रहा है, ये चीज़ यहाँ पे आप लोग को लिखना है। और ये चीज़ निकलेगा कैसे, तो जो सबसे बड़ा है 2024 एक तारीख एकवा महीना, इस चीज़ को ऊपर में लिख देना है। और जितना ईस्वी में आप लोग का जन्म हुआ है उसको नीचे लिखना है।
उसको नीचे कैसे लिखिएगा, जैसे हम लोग ऊपर में देखें 2000 में जन्म हुआ है, चौथा महीना में और 10 तारीख में जन्म हुआ है। देखिए यहाँ पे एक है दस है, घटेगा तो नहीं। तो यहाँ से जब हम लोग एक मंथ पैसा लेंगे तो यानी कि कितना तीस दिन होता है, तीस और एक कितना हो जाएगा इकतीस। अब यहाँ पे इकतीस में दस घटाएंगे तो निकल के आ जाएगा इक्कीस। अब यहाँ पे एक ही महीना था, एक महीना पैसा दे दिया, अब यहाँ तो जीरो बच गया, तो जीरो में चार तो घटेगा नहीं। फिर यहाँ से एक साल पैसा लेंगे तो यहाँ पे तेईस साल बच जाएगा। और एक साल में कितना महीना होता है, बारह महीना। अब बारह महीना में चार महीना गया तो आठ महीना बचा। अब तेईस में डबल जीरो तो तेईस। अब देखिए तेईस साल आठ महीना इक्कीस दिन, इस चीज़ को यहाँ पे लिख देना है। अब आप लोग को तेईस साल आठ महीना इक्कीस दिन, इस प्रकार से आप लोग को लिखना है। अब यहाँ पे देखिए एक क्षेत्रीय भाषा, जनजातीय भाषा का चयन करना है जो कि आप लोग के जिला के अंतर्गत में बोला जाता है, उसी भाषा का आप लोग को परीक्षा देना है। याद रहे जो भाषा आप लोग का जिला के लिए दिया गया है जेएसएससी आयोग के तहत, उसी भाषा को चूज करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपना अस्थायी पता, बीट संख्या लिखना है, ग्राम पंचायत, पोस्ट, थाना, अंचल, जिला। यहाँ पे आप लोग को मोबाइल नंबर भी दर्ज करना है, साथ में ईमेल आईडी है तो वो भी दर्ज कर देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए दूसरा पेज फॉर्म का, यहाँ पे पूरा उसी प्रकार eight plus post, PS, police station, district सारा चीज़ मेंशन कर देना है। और यहाँ पे अंतिम में आप लोग को पिन कोड भी दर्ज कर देना है। पत्राचार पता मीन्स होता है जिस पता पर आप लोग का एडमिट कार्ड आएगा, और एडमिट कार्ड ये पोस्ट के माध्यम से भेजा जाता है। और याद रहे कि पोस्ट के माध्यम से जितने भी लेटर पत्र भेजे जाते हैं वो किस कोड पर काम करता है, उसका जो मुख्य वो काम करता है जिस पे वो पिन कोड के मुताबिक पिन कोड को ही ट्रैक करके वो भेजा जाता है। तो पिन कोड देना अनिवार्य है। यहाँ पे देखिए शरीर पर दो चिन्ह का निशान, जो भी आप लोग का शरीर में तिल कटा साइन का निशान हो वो चीज़ दे देना है। यहाँ पे देखिए आप लोग का शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक तो देना अनिवार्य है, जैसे कोई अभ्यर्थी जैक बोर्ड से पास है जैक लिख देना है। 2017 में मान लिया पास है तो 2017 लिख देगा। कितना नंबर आया, 400 नंबर अस्सी प्रतिशत। तो जितना नंबर आया, जैसे जैक में 500 का नंबर रहता है, 500 में एक अभ्यर्थी का 400 नंबर आया तो प्रतिशत कितना बन रहा है, अस्सी प्रतिशत। सो यहाँ पे अस्सी प्रतिशत लिख दिया। इसी प्रकार आप लोग का इंटरमीडिएट किए हैं, इंटर पास है इंटर का दे दीजिए, स्नातक पास है स्नातक दे दीजिए। लेकिन हाँ याद रहे, जब जेरोक्स कॉपी देने की बारी आएगी, यदि आप इंटर का दिए हैं तो इंटर का भी मार्कशीट का जेरोक्स देना है, ग्रेजुएशन का भी मार्कशीट का आप लोग को जेरोक्स देना पड़ेगा। अगला सेक्शन देखिए, लिंग चुनना है, यदि आप महिला हैं तो महिला लिखिए, पुरुष है तो पुरुष लिखिए। आप किस कैटेगरी से फॉर्म भरे हैं अपना कैटेगरी यहाँ पे आप लोग को लिख देना है। देखिए अनारक्षित, पिछड़ा, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, जिस भी कैटेगरी से आप संबंधित रखते हैं वो चीज़ का आप लोग जिक्र कर देना है। यहाँ पे देखिए आरक्षण हेतु।
यहाँ पे यदि आप लोग का खेल कूद का कोई सर्टिफिकेट बना होगा, पीडब्ल्यूडी का कोई सर्टिफिकेट बना होगा या आदिम जनजाति के अंतर्गत आते हैं तो उसका यहाँ पे आप लोग को इन्फॉर्मेशन देना है। उसके बाद चौदह सेक्शन में देखिए आवासीय प्रमाण पत्र, आप लोग का रेसिडेंशियल जो निवास प्रमाण पत्र होता है उसका यहाँ पे रेफरेंस नंबर देना है और यहाँ पे कब वो निर्गत किया गया, इशू डेट को देना है। उसी प्रकार जाति प्रमाण पत्र यहाँ पे उसका रेफरेंस नंबर जो J H C B C oblique दो हज़ार चौबीस ओब्लिक कुछ नंबर दिया रहता है पाँच छः डिजिट का, वो चीज़ यहाँ पे लिखना है और यहाँ पे किस तिथि को निर्गत किया गया है, डेट ऑफ इशू लिखना है। और यहाँ पे देखिए परीक्षा शुल्क आप लोग का यहाँ पे बैंक ड्राफ्ट संख्या देना है और किस तिथि को वो बैंक ड्राफ्ट आप लोगों ने कटवाया है उसका जिक्र यहाँ पे आप लोगों को देना है। बैंक ड्राफ्ट देखिए आप लोग का अपना कैटेगरी के अनुसार नोटिफिकेशन में देख लीजिएगा। जो जनरल कैटेगरी है बी सी वन और बी सी टू, इन दोनों अभ्यर्थी चाहे आप महिला हो चाहे फीमेल, इनका दो सौ रुपया का बन रहा है बैंक ड्राफ्ट। और जो एस सी और एस टी, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, इन दोनों का सौ रुपया का ड्राफ्ट बन रहा है। तो आप देख लीजिएगा नोटिफिकेशन में। उसके साथ में दो आप लोग का पासपोर्ट साइज फ़ोटो, फ़ोटो को पीछे आप लोग का अपना नाम दर्ज कर देना है। उसके बाद देखिए अवैतनिक रूप से कार्यरत यदि किसी प्रकार का आप, ये आप लोगों का उनके लिए है जो पहले से चौकीदार पद पर बहाल है, तो जो पहले से चौकीदार पद पर बहाल है उनको दस वर्ष का एक्स्ट्रा छूट दिया गया है, तो उनका यहाँ पे आप लोग का अपना जिक्र करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कार्य अनुभव, जो पहले से चौकीदार पद पर बहाल है तो आप कितना साल से काम किए हैं, किस बीट संख्या में, किस थाना के अंतर्गत, किस अंचल के अंतर्गत, उसका सारा विवरण यहाँ पे देना है आप लोगों का। उसके बाद देखिए घोषणा पत्र का सेक्शन आ जाता है, यहाँ पे तिथि दे दीजिएगा जिस तिथि को आप लोग पोस्ट ऑफिस में जमा करने जाइएगा। यहाँ पे स्थान लिख दीजिएगा। फिर यहाँ से वैसे ही सिग्नेचर करना है जिस प्रकार का सिग्नेचर आप लोग फ़ोटो में किए हुए रहेंगे। और याद रहे इसी प्रकार का सिग्नेचर हर एक डॉक्यूमेंट्स दस्तावेज के जेरोक्स में भी सेंड करना है आप लोगों को। और ये फॉर्म का तीसरा पेज है, यहाँ पे भी आप लोग को एक फ़ोटो चिपकाना है और यहाँ पे भी आप लोग को अपना साइन कर देना है। साइन करने के बाद देखिए आवेदित पद का नाम, तो किस पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, चौकीदार पद के लिए, सो चौकीदार यहाँ पे लिख देना है। ये अभ्यर्थी द्वारा ही भरा जाएगा। आवेदन का नाम यहाँ पे आप लोग का अपना आवेदक का नाम लिख लेना है। यहाँ पे पति एवं पिता का नाम दर्ज करना है।
उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए वही पत्राचार पता, पूरा एड्रेस लिखना है, साथ में पिन कोड के भी साथ में, और केवल कार्यालय द्वारा, ये कार्यालय द्वारा भरा जाएगा। और यही आप लोग का एडमिट कार्ड के रूप में पुनः पोस्ट के माध्यम से ही आप लोग के घरों तक पहुँचा दिया जाएगा। यदि घर तक नहीं पहुँचाया जाएगा तो आप लोग को खुद से कार्यालय जा कर के इसका एडमिट कार्ड लेना पड़ेगा। ये रोल नंबर, परीक्षा कहाँ पे आप लोग का सेंटर दिया जाएगा, परीक्षा किस तिथि को किस समय को लिया जाएगा, ये सारा चीज़ कार्यालय के द्वारा आप लोग का भरा जाएगा। अब चलिए हम लोग सेक्शन को देखते हैं। ये तीन पेज का फॉर्म आप लोग को भरना है, साथ में कुछ जेरोक्स कॉपियाँ आप लोगों का उसका जेरोक्स करा करके एक आध जेरोक्स और सभी जेरोक्स में आप लोग का अपना साइन करके बड़े लिफाफा में डालना है और लिफाफा के थ्रू आप लोगों को उस पता पर भेज देना है। किस पता पर उसका भी जानकारी दिया जाएगा। देखिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोग को देने हैं। एक तो टेंथ क्लास का एडमिट कार्ड और मार्कशीट दोनों का जेरोक्स देना है, दोनों जेरोक्स में साइन कर दीजिएगा। आवासीय प्रमाण पत्र इसका जेरोक्स इसमें भी साइन कर दीजिएगा। आधार कार्ड इसमें भी साइन कर दीजिएगा। जाति प्रमाण पत्र इसका भी एक जेरोक्स कॉपी साइन कर दीजिएगा। कार्य अनुभव जो चौकीदार पद पर पहले से बहाल है तो आप लोग का जो भी मूल प्रमाण पत्र मिला होगा उसका जेरोक्स उसमें साइन कर दीजिएगा। और दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो और फ़ोटो के पीछे भी साइन कर देना है। और जो बैंक ड्राफ्ट जो भी आप लोग का डीडी बनवाए हैं या फिर भारतीय पोस्टल जो है उसका जेरोक्स कर लेना है और उसमें भी आप लोग का साइन कर लेना है। चलिए हम लोग ये बैंक ड्राफ्ट का फॉर्मेट देख लेते हैं किस प्रकार का होता है। सो देखिए इस प्रकार का आप लोग का बैंक ड्राफ्ट का फॉर्मेट होता है और ये बैंक ड्राफ्ट आप लोग का बैंक से बनेगा। आप लोग का अपना एटीएम लेकर के चले जाना है, अपना जो भी आप लोग का बैंक होगा वहाँ पे बोलिएगा कि हम लोग का बैंक ड्राफ्ट बनवाना है। पूछा जाएगा किसके नाम से बनवाना है, बोल दीजिएगा उपायुक्त गढ़वा के नाम से। और जो वहाँ पे फॉर्म में लिखना था डेट, तो वहाँ पे देखिए यहाँ पे आप लोग का डेट रहेगा और बैंक ड्राफ्ट संख्या भी बोला गया था। बैंक ड्राफ्ट संख्या यहाँ पे देखिए छः डिजिट का यहाँ पे संख्या रहेगा, इसी संख्या को आप लोग को वहाँ पे दर्ज करना है। ये चीज़ हो जाने के बाद देखिए यहाँ पे उसके बाद फिर देखिए क्या किया आप लोग का करना है। सो एक तो सबसे पहले तीन पेज का आवेदन फॉर्म भरिएगा, उसके बाद जो अभी बताया गया डॉक्यूमेंट्स, टेंथ का मार्कशीट, जाति आवासीय, आधार कार्ड और बैंक ड्राफ्ट और दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो। फ़ोटो तो फ़ोटो दीजिएगा, इसके अलावा जो बैंक ड्राफ्ट है, जाति आवासीय, सभी का एक आध कॉपी जेरोक्स करने के बाद सभी में साइन कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए एक आप लोग का बड़ा लिफाफा लेना है और एक बड़ा लिफाफा लेने में बड़ा लिफाफा लीजिएगा। बड़ा लिफाफा लेने के बाद बाएँ तरफ नीचे आप लोग का ये सारा दर्ज करना ज़रूरी है। विज्ञापन संख्या लिख देना है, आवेदित पद लिख देना है, बीट संख्या लिखना है, अंचल लिखना है, थाना लिखना है, पोस्ट लिखना है, पिन कोड लिखना है और यहाँ पे अंतिम में आप लोग मोबाइल नंबर भी दे दीजिएगा। पिन कोड के नीचे मोबाइल नंबर भी आप लोग दे दीजिएगा। मोबाइल नंबर देना अनिवार्य है, क्योंकि जब आप इस फॉर्म को पोस्ट के माध्यम से भेज दीजिएगा तो उसी मोबाइल नंबर में फिर आप लोग का मैसेज आ जाएगा कि आप लोग का फॉर्म है वो रिसीव कर लिया गया है, डीसी कार्यालय पहुंचा दिया गया है। और इधर दाहिना साइड ऊपर में जिस पता पर भेजना है लिफाफा, उस पता को दर्ज कर देना है। और ये पता आप लोग का नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, चलिए उसको भी हम लोग एक नज़र देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे जो बैंक ड्राफ्ट कितना किसका बनाना है, general B C one B C two का दो सौ का बन रहा है, एस सी एस टी का सौ रुपया का बन रहा है। और यहाँ पे इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, जो आवेदन को बंद लिफाफे पर आप लोग को विज्ञापन संख्या, पद का विवरण, विज्ञापन संख्या जो बाएं तरफ दिखाया गया वो सारा चीज़ आप लोग का लिखना है। और ये चीज़ करने के बाद स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही भेजा जाएगा। किसी भी स्थिति में हाथों हाथ आवेदन स्वीकार नहीं करेंगी, यानी कि हाथों हाथ आप अपने से जा कर के जमा नहीं कर सकते हैं। ये आप लोग का स्पीड पोस्ट पोस्ट के माध्यम से ही वो जमा किया जाएगा। और रही इसका परीक्षा तिथि, ये सब वो आपका स्थानीय समाचार पत्रों के माध्यम से बता दिया जाएगा। साथ ही इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी बता दिया जाएगा। सो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए इस प्रकार का जो लिफाफा रहेगा, दाहिना तरफ तो यहाँ पे अपना जानकारी लिखना है और यहाँ पे बायां तरफ क्या लिखना है, ये चीज़ देखिए, आवेदन भेजने का पता, ये सारा चीज़ आप लोग को लिख देना है। कहाँ से लिखना है, उपायुक्त गढ़वा का कार्यालय, जिला सामान्य शाखा गढ़वा, नया समाहरणालय भवन, ब्लॉक सी, ग्राउंड फ्लोर, कमरा संख्या 131, और ये पिन कोड दर्ज करना जरूरी है। इतना सारा देखिए यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक सारा जानकारी आप लोगों को इधर दाहिना साइड ऊपर में यहाँ पे आप लोगों को दर्ज कर देना है। क्योंकि इसी पता पर आप लोगों का ये जो जमा कीजिएगा स्पीड पोस्ट के माध्यम से, इसी पता पर जाना चाहिए। यदि दूसरा पता पर चला जाता है तो फॉर्म फिर आप लोग का एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। वो चीज़ सारा जानकारी यहाँ पे भी दिया गया है। चलिए यहाँ पे हम लोग एक यहाँ पे भी हम लोग सरसरी नज़र से एक बार देख लेते हैं। देखिए आवेदन करने का प्रक्रिया जो अभी बताया गया वही प्रक्रिया आपका नोटिफिकेशन में भी देखने को मिलेगा। सबसे पहले क्या है कि सबसे पहले यहाँ पे देखिए उपरोक्त योग्यता रखने वाले अभ्यर्थियों को देखिए अंक प्रमाण पत्र, जो टेंथ का मार्कशीट और एडमिट कार्ड ये बताया गया। उसके बाद देखिए आवासीय प्रमाण पत्र ये भी बताया गया, जाति प्रमाण पत्र और साथ ही साथ चरित्र प्रमाण पत्र भी आप लोग का लग रहा है। और जन्म तिथि ये तो आप लोग का वो आधार कार्ड हो ही जाएगा।
चरित्र प्रमाण पत्र आप लोग को बनवा लेना है। देखिए यदि फॉर्म भरने से पहले बन जाता है तो उसका भी जेरोक्स कॉपी आप लोग दे दीजिएगा, नहीं भी बनता है कोई दिक्कत नहीं है, बट आप उसको बनवा के रख लीजिएगा। क्योंकि ये जो भी भर्ती प्रक्रिया प्रोसेस है वो 30 अगस्त से पहले आप लोग का सारा चीज़ परीक्षा है, दौड़ है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, हर एक चीज़, नियुक्ति भी यहाँ तक आप लोग का 30 अगस्त तक करा दिया जाएगा। तो फॉर्म भरने समय यदि चरित्र प्रमाण पत्र नहीं भी दीजिएगा कोई बात नहीं, बट उसको आप लोग बनवा लीजिएगा। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जब आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा उस समय अवश्य वहाँ पे आप लोग का मांगा जाएगा। ये चीज़ होना जाने के बाद देखिए यहाँ पे आप लोग का और भी दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, जैसा कि अभी बताया गया, दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगेगा। और ये सारे संलग्न करते हुए आप लोग को देखिए 10 अगस्त से पहले ये सारी चीज़ आप लोग को जमा कर देना है, पोस्ट के माध्यम से भेज देना है। तो ये हो गया आप लोग का कंप्लीट प्रोसेस, कैसे क्या फॉर्म भरना है सो। और एक बहुत ही बड़ी समस्या आ जाती है अभ्यर्थियों के साथ में, जिनका बीट संख्या नहीं दिया हुआ रहता है, गांव का नाम नहीं दिया रहता है, तो वो क्या करेंगे, अपने अगल-बगल जो सबसे नज़दीक में गांव होगा उसी गांव का नाम दर्ज करना है और उसी गांव का जो बीट संख्या है वही बीट संख्या देना है और उसी गांव का नाम ऊपर में दर्ज कर देना है। लेकिन अस्थाई पता है, उस अस्थाई पता के जगह पर आप अपना सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग स्थान भरिएगा। तो बाकी चलिए फ़िलहाल हम लोग इस सेशन को यहाँ पे समाप्त करते हैं। यदि इसके रिगार्डिंग और भी कुछ जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में अवश्य कमेंट कीजिएगा, वहाँ पे आप लोग को रिप्लाई दिया जाएगा। साथ ही साथ आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इससे रिलेटेड जो भी परीक्षा हो गया, दौड़ कब होगा, एडमिट कार्ड कैसे जारी कब होगा, उसका सारा जानकारी आप लोग को उसी ग्रुप में दिया जाएगा।